भारत में खाद्य तेलों का सर्वाधिक आयात इंडोनेशिया, मलेशिया, अर्जेंटीना एवं रूस जैसे देशों से किया जाता है। इसके अलावा थाईलैंड, ब्राजील, रोमानिया एवं यूक्रेन भी भारत को खाद्य तेल की आपूर्ति करने वाले महत्वपूर्ण देश हैं। Solvent Extractors Association of India C द्वारा संकलित आंकड़ों से पता चलता है कि चालू मार्केटिंग सीजन के आरंभिक सात महीनों में यानी नवंबर 2023 से मई 2024 के दौरान भारत में इंडोनेशिया से सर्वाधिक 27.73 लाख टन खाद्य तेल का आयात हुआ, जिसमें 10.61 लाख टन आरबीडी पामोलिन, 17.10 लाख टन crude पाम तेल सीपीओ तथा 2000 टन crude पाम कर्नेल तेल का आयात शामिल था। इसी तरह मलेशिया से एक दशमलव सात छह लाख टन आरबीडी पामोलिन, चौदह दशमलव नौ दो लाख टन सीपीओ तथा उनसठ हजार टन crude पाम कर्नेल तेल के साथ कुल सत्रह दशमलव दो सात लाख टन खाद्य तेल मंगाया गया। थाईलैंड से तीन दशमलव सात दो लाख टन खाद्य तेल मंगाया गया, जिसमें तीन दशमलव चार आठ लाख टन crude पाम तेल, ग्यारह हजार टन crude पाम कर्नेल तेल और तेरह हजार टन crude सोयाबीन तेल का आयात शामिल था। लैटिन अमरीकी देशों में अर्जेंटीना से आठ दशमलव तीन सात लाख टन crude सोयाबीन तेल तथा दो दशमलव एक दो लाख टन crude सूरजमुखी तेल सहित कुल दस दशमलव चार नौ लाख टन खाद्य तेल मंगाया गया, जबकि ब्राजील से पाँच दशमलव आठ दो लाख टन खाद्य तेल का आयात हुआ, जिसमें पाँच दशमलव सात आठ लाख टन crude सोयाबीन तेल और पाँच हजार टन crude सूरजमुखी तेल की मात्रा सम्मिलित थी। काला सागर क्षेत्र के देशों में रूस से करीब नौ दशमलव सात एक लाख टन खाद्य तेल मंगाया गया, जिसमें आठ दशमलव आठ नौ लाख टन crude सूरजमुखी तेल एवं बयासी हजार टन crude सोयाबीन तेल का आयात शामिल था। Bureau report, Market Times TV.